75% attendance का रूल जो Bihar में लाया गया था, जिसके अनुसार यह कहा गया कि अब हर बच्चा, चाहे वो प्राइमरी स्कूल में पढ़ता हो, मिडिल स्कूल में पढ़ता हो, हाई स्कूल या प्लस टू स्कूल में पढ़ता हो, कॉलेज में पढ़ता हो या यूनिवर्सिटी में पढ़ता हो, कोई टेक्निकल कोर्स कर रहा हो या कुछ भी कर रहा हो, ऐसे सभी स्टूडेंट के लिए Bihar के शिक्षा विभाग ने 75% attendance का रूल जारी किया था। तो बच्चे अब कंफ्यूज हैं कि ये रूल अभी चल रहा है या फिर इसको बंद कर दिया गया है। तो इस बारे में जो कंफ्यूजन है उसको मैं दूर करने वाला हूं और इसके लिए जो नया आदेश जो जारी हो रहा है ना उसके बारे में आपको जानकारी मिलने वाली है कि आखिर ये 75% attendance के रूल का क्या हुआ, अभी इसकी क्या स्थिति है और हमें अभी स्कूल या कॉलेज जाना पड़ेगा कि नहीं, अगर नहीं जाते हैं तो हम पर क्या कार्रवाई हो सकती है। तो पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप ये सोच रहे हैं कि आपका ये Bihar के अंदर चलने वाला रूल 75% 75% हाजिरी का रूल खत्म हो गया, तो ये आपकी गलत सोच है, यानी कि ऐसा कुछ है नहीं, ये रूल अभी खत्म नहीं हुआ है, अभी भी इस रूल को वैसे का वैसा बनाकर रखा गया है। और मैं आपको बता दूं कि समय के साथ इस रूल में और सख्ती लाई जा रही है, ऐसा नहीं कि छूट दिया जा रहा है, इस रूल को और सख्त किया जा रहा है। अब रही बात की जो बच्चे 2024 में मैट्रिक का एग्जाम देने वाले हैं या इंटर का एग्जाम देने वाले हैं, जो टेन ट्वेल्व के बच्चे हैं, ऐसे बच्चे जिनका सेंटअप एग्जाम तक हो चुका है, ऐसे बच्चों के साथ थोड़ी सी नरमी बरती जा रही है। school college वाले जब जान रहे हैं कि भाई हमने इनका एग्जाम फॉर्म भर दिया, हमारे यहाँ ये बच्चा रजिस्ट्रेशन करवाया, एग्जाम फॉर्म भी भर दिया, सेंटअप एग्जाम भी दे दिया, इसका रिजल्ट भी बना करके जमा हो गया है, तो ऐसे बच्चों को अब जो है ज़्यादा दबाव नहीं दिया जा रहा है। ऐसे बच्चों को बुलाने पर जो है ना, नहीं आने पर, उनके नहीं आने पर कार्रवाई नहीं की जा रही है। लेकिन जो 9th के बच्चे हैं और जो 11th के बच्चे हैं, ऐसे बच्चों के साथ फिलहाल तो कोई मर्सी, कोई ऐसा नहीं है कि हाँ इनको छूट दी जा रही है। क्यों? क्योंकि देखिए हर स्कूल, हर कॉलेज, हर यूनिवर्सिटी पर अभी भी सरकार की तरफ से लगातार दबाव है कि अपने यहाँ आपको 75% attendance बनाना है, यानी अपने यहाँ जितना बच्चों का आपने एडमिशन कराया है, जितने बच्चे आपके यहाँ नामांकित हैं, जिनका एडमिशन है, उन बच्चों की कुल संख्या का 75% बच्चे आपके यहाँ प्रेजेंट होने चाहिए। तो स्कूलों पर जब दबाव पड़ेगा, जब उनके, जब उनको कहा जाएगा कि आपको 75% 75% attendance अपने यहाँ दिखाना है, बच्चों को बुलाना है, तो जाहिर सी बात है कि स्कूल वाले तो आपको बुलाएंगे ही बुलाएंगे। सेंटअप एग्जाम दे चुके टेन और ट्वेल्व के बच्चों को ना बुलाएं अलग बात है, उनके ना आने पर कार्रवाई ना करें अलग बात है, लेकिन 9th और 11th के बच्चों का अभी एक साल बाकी है, उनको अभी अपने school college में एक साल रहना है क्योंकि उनका एग्जाम 2025 में होगा। तो ऐसे बच्चों को अभी बुलाया जा रहा है। और मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे ऐसे बच्चे जिन्होंने विगत कुछ दिनों में, पिछले कुछ दिनों में अपने school college में नहीं गए, जो नहीं जा पाए किसी कारण से, लगातार तीन दिन नहीं जाने वाले बच्चों का नामांकन, एडमिशन कैंसिल किया गया है, उनका नाम काटा गया है। और हालांकि इसमें भी एक है राहत की बात कि नाम अगर काटा गया है तो ऐसा नहीं कि आपका रजिस्टर पर से नाम हटा दिया गया। हाँ, अगर आप चाहें तो दोबारा से एक शपथ पत्र, एक एफिडेविट दे करके अपने उसी कॉलेज में, अपने उसी स्कूल में आप दोबारा से नाम लिखवा सकते हैं। आपका नाम फिर वैसे का वैसे रह जाएगा, लेकिन हाँ उसके बाद आपको अपने school college जाना पड़ेगा। अगर तीन दिन नहीं जाने से नाम कट गया तो आप सिंपली क्या कीजिए कि अपने school college से संपर्क कीजिए, उनसे पूछिए कि हमारा नाम कट गया है नहीं आने की वजह से, तो अब हमें अपना नाम दोबारा चढ़वाने के लिए क्या करना होगा। वो समाधान बताएंगे कि हाँ भाई आपको एफिडेविट जमा करना है, शपथ पत्र जमा करना है, जो कहा जाए उसको आप फॉलो कीजिए और उसके हिसाब से फिर आपका नाम चढ़ा दिया जाएगा। लेकिन आगे से आपको ये गलती नहीं करनी होगी। अगर आपका school college आपको बुला रहा है तो आपको जाना पड़ेगा, अगर नहीं बुला रहा तब तो बात अलग है, आपके पास भाई राहत की बात है कि नहीं बुला रहा है। लेकिन school college वाले अगर आपको बुला रहे हैं तो आपको जाना पड़ेगा, क्योंकि अगर नहीं बुलाने से, अगर बुलाने से आप नहीं गए, school college में अपना attendance नहीं बनाया आपने, वहाँ उपस्थित नहीं हो पा रहे हैं, तो आपका नाम भी काटा जा सकता है। और अगर दो बार तीन बार अगर नाम काटा गया और आप बार बार चढ़वा रहे हैं नाम और फिर से गायब हो जा रहे हैं, तो हो सकता है कि परमानेंटली भी आपका नामांकन रद्द कर दिया जाए, आपका एडमिशन कैंसिल कर दिया जाए। तो एडमिशन कैंसिल हुआ इसका मतलब ये नहीं कि नाम बिल्कुल कट गया है। अभी आपके पास मौके हैं, दोबारा से अपना एडमिशन करवा सकते हैं, लेकिन यही गलती बार बार करते रहे तो फिर आगे चल करके बहुत दिक्कतें हो सकती हैं। तो मैं आपको बता दूं कि भाई 75% 75% attendance सरकारी स्तर से, विभाग के स्तर से, शिक्षा विभाग के स्तर से इसमें कोई छूट नहीं दी गई है। जो नियम जैसे था वैसे का वैसा भी चल रहा है। फर्क बस इतना है कि बीच में कोई खबर नहीं आती है, कोई न्यूज नहीं आता है तो बच्चे सोचते हैं कि शायद खत्म हो गया। खत्म नहीं हुआ है, ये समय के साथ इसको और सख्त किया जा रहा है। यहाँ आप इसी से कल्पना कीजिए ना कि जिन जिन स्कूलों में बच्चे नहीं आ रहे हैं, जिन जिन स्कूलों का attendance रिपोर्ट लो है, कम है, जहां बच्चों की उपस्थिति कम है, ऐसे स्कूलों के हेडमास्टर पर कार्रवाई की जा रही है, ऐसे कॉलेज के हेडमास्टर पर, प्रिंसिपल पर कार्रवाई की जा रही है, उनका वेतन बंद कर दिया जा रहा है, उनका पेमेंट रोक दिया जा रहा है। तो जाहिर सी बात है कि भाई जब हेडमास्टर का, प्रिंसिपल का, टीचर का पेमेंट बंद किया जाएगा तो वो तो आपको बुलाएंगे ही बुलाएंगे, और नहीं आप जाइएगा तो आपका नाम काटेंगे ही काटेंगे। तो जाहिर सी बात है जब दबाव प्रिंसिपल पर पड़ेगा, टीचर पर पड़ेगा, तो वो दबाव आप पर बनाएंगे, आपको तो जाना पड़ेगा। इसलिए इस चीज़ को बिल्कुल समझ लेना है आपको। अगर आपका school college बुलाता है, attendance बनाने के लिए कहता है, तो अपने school college में जाते रहें। अगर नहीं जाएंगे तो आपके भी नामांकन के रद्द होने की संभावना बनी रहेगी, एक डर, एक खतरा बना रहेगा। तो ये 75% 75% attendance खत्म नहीं हुआ है। अभी तक मैं आपको बता दूं कि करीब करीब जो है 25 लाख के आसपास जो है बच्चों का नाम काटने का रिपोर्ट तो आ चुका है। बहुत सारे स्कूलों ने हालांकि अभी सूची नहीं दी है, शिक्षा विभाग की तरफ से ये आदेश दिया गया कि जितने बच्चों का आपने नाम काटा उनका हमको लिस्ट दीजिए। तो लिस्ट अभी तक बच्चों का 100% मिला नहीं है, लेकिन 23 से 25 लाख बच्चों का नाम कट चुका है पूरे Bihar में। तो आप इसी से कल्पना कीजिए कि अगर ये नियम खत्म हो चुका होता तो इतने बच्चों का नाम कैसे कटता। और उस सूचना का, उस जानकारी का, उसके बारे में जो खबर आई थी, आप यहाँ पर देख भी सकते हैं स्क्रीनशॉट कि भाई कितने बच्चों का नाम कटा है, नाम कटा है, कट रहा है, लगातार इस पर कार्रवाई हो रही है। इसलिए 75% 75% attendance को अभी हल्के में ना लें, जैसा आपका school college का है वैसा फॉलो करें। और अगर समस्या आपको जाने में है तो ऐसा नहीं कि आप school college से संपर्क में ना रहें, school college से कांटेक्ट बनाकर रखिए, क्योंकि भाई कार्रवाई करने या ना करने का अधिकार तो उन्हीं के हाथ में है। अगर आपको साथ सच में कोई समस्या है तो उनको कम से कम बात करके बताएं। हो सकता है आपका school college आपके साथ मर्सी करे, हो सकता है कि वो आपकी बात को समझें, लेकिन ये समस्या आप उनके साथ शेयर करेंगे तभी। अगर चुपचाप से गायब रहेंगे तब तो कार्रवाई होना तय है। तो फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही। अगली जानकारी के साथ हम मिलते हैं अगली वीडियो में।